जय माता दी। आज हम नवरात्रि के व्रत के लिए बना रहे हैं पनीर स्टफ्ड सैंडविच, जिसमें कि हम कोई आटा यूज़ नहीं करेंगे, कोई ब्रेड का यूज़ नहीं करेंगे। ये ओनली साबूदाना और आलू का सैंडविच है। बीच में हमने टमाटर और पनीर डाला है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। तो साबूदाना सबसे पहले हमने साबूदाना अलग से भिगोकर पहले से ही छोड़ दिया है। और ये आलू लिए हैं, उबले हुए आलू है। ये अच्छे से मैश कर लेने हैं, इसमें कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए, बिल्कुल अच्छे से मैश करने हैं। और जो साबूदाना है वो हमने पहले से भिगोया हुआ है। साबूदाना हमने एक कप लिया है। एक कप साबूदाने में हमने एक कप ही पानी डाला है। मतलब पानी इतना डाले कि साबूदाना अच्छे से बस उसमें डिप हो जाए, इससे ज़्यादा नहीं। और ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ दिया, आधे घंटे में आपका साबूदाना फूल जाएगा। और साबूदाना भी रेडी है। अब ये आलू जो है ये हमने साबूदाने के बीच मिक्स कर लेने हैं। तो ये सारे जो आलू है ये हम साबूदाना में डाल देंगे। आपको बस इतना ध्यान रखना है, आलू में कोई गुठली नहीं होनी चाहिए, तभी आपका सैंडविच सही बनेगा। काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, सेंधा नमक डाल दिया है, थोड़ा अदरक, हरी मिर्ची डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे। हमने इसमें वही चीज़ें डाली है जो व्रत में खाई जा सकती है, क्योंकि falhari sandwich है ये। और इसमें डाल देंगे समा का आटा। समा का जो चावल होता है, चावल को पीस कर डाला है हमने। आप चाहें तो साबूदाने को पीस कर भी डाल सकते हैं। समा के चावल को व्रत में खाया जाता है, इसलिए हमने समा का आटा डाला है इसमें। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, बिल्कुल अच्छे से दबा दबा कर अच्छे से इसके साबूदाने को प्रेस करके इसे इस तरह से मिक्स कर लेना है। डो रेडी है। थोड़ा सा ऊपर घी या तेल लगा ले ताकि हाथों में ये चिपके नहीं, क्योंकि आलू हाथों में चिपकता है। अब थोड़ा सा इस तरह से नाप के लेंगे। नाप के हम इसलिए ले रहे हैं ताकि हमारे सैंडविच बराबर बने सारे। तो ये हमने आधा कप वाला लिया है मेजरमेंट। और इस तरह से हमने एक बॉल बना लेनी है। बाकी इसे प्रेस करके एक स्क्वेयर की शेप दे देनी है, मतलब चौरस बनाना है इसे, जैसे ब्रेड की शेप होती है बिल्कुल उस तरह से। इस तरह से आप चाहें तो अच्छी शेप देना चाहते हैं तो आप इसे नाइफ़ से कट भी कर सकते हैं। बस इस तरह की शेप देके तो हम ये एक टोस्ट बना रहे हैं, सिंपल टोस्ट, लेकिन सैंडविच कैसे बनाना है वो आपको अब अब दिखाते हैं हम। तो सैंडविच ये देखिए, एक टोस्ट बन गया, ये सिंगल टोस्ट है। अब हम बनाएंगे सैंडविच जो कि स्टफ्ड सैंडविच है। उसके लिए हमें दो जगह पर इसी तरह से गोल गोल सी लोई लेनी है और दो जगह पर लेनी है बराबर, और उसे प्रेस करते हुए स्क्वायर की शेप दे देनी है इस तरह से, जैसे ब्रेड होती है उस टाइप की शेप दे देनी है। तो इसे दबा दबा कर इस तरह से शेप दे देंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पतला सा स्लाइस पनीर का काट कर। आप इसमें कुछ भी बीच में डाल सकते हैं। ये व्रत के लिए बना रहे हैं और व्रत में पनीर भी खाया जाता है। और एक टमाटर डालेंगे क्योंकि टमाटर भी फल होता है एक तरह से, तो हमने वो भी इसमें डालना है। पनीर पर थोड़ा सा हमने सेंधा नमक डाला है, थोड़ी काली मिर्च, ताकि पनीर फीका ना लगे। और हमने डाल दिया है टमाटर। टमाटर के ऊपर भी हल्का सा नमक डाला है।
अब इसके ऊपर हमने एक और टोस्ट रखा है और इस तरह से प्रेस कर लेना है ताकि ये चारों तरफ से चिपक जाए। बस अब हमें इसे हल्के से घी में सेकना है। बहुत ज़्यादा घी नहीं करेंगे हम यूज़, ना ही हम इसे डीप फ्राई करेंगे। एक चम्मच घी लिया है, एक चम्मच से भी कम। अब हमने टोस्ट को बिल्कुल, तवे को बिल्कुल गर्म कर लेना है आपने, तब इस टोस्ट को सेकिएगा ताकि ये बाहर से थोड़ा क्रिस्पी हो जाए। और दोनों साइड से पलटते हुए हमने इसे सेक लेना है। और दोनों साइड से ही नहीं, जो इसकी बिल्कुल साइड डे भी है, साइड ये, ये जो होती है, इसे भी हमने थोड़ा सेक लेना है ताकि हमारा सैंडविच चारों तरफ से थोड़ा क्रिस्पी बने और इसकी जो फिलिंग है वो बाहर नहीं निकले। तो इसे जब दोनों तरफ से अच्छे से आप सेक ले तब इसे इस तरह से खड़ा करके चारों तरफ से भी सेक लें। ये देखिए चारों तरफ से ये क्रिस्पी हो जाएगा। तो ये सैंडविच हमारा बिल्कुल रेडी है। अब जो हमने एक टोस्ट बनाया था अलग से, उसे भी सेक लेते हैं। इसे टोस्ट को सेकना बहुत सिंपल है, बहुत जल्दी ये सेक जाता है क्योंकि ये सिंगल है। थोड़ा सा घी डालेंगे और इसे सेक लेंगे। तो ये हमारे दोनों तरह के सैंडविच बनकर रेडी है, टोस्ट भी और ये पनीर स्टफ्ड सैंडविच भी। आपका यदि व्रत नहीं भी है तब भी आप इस सैंडविच को बनाकर ट्राई कर सकते हैं बिना ब्रेड से। और आपको दिखाते हैं ये कैसा बना है। सच में ये बहुत ज़्यादा tasty बना है ये सैंडविच, और आप इसे बनाकर ट्राई कीजिएगा एक बार। सैंडविच रेडी है। और बचे हुए मिक्सचर से हमने कुछ सैंडविच बनाए थे और कुछ हमने बड़े बना दिए थे। आप सेम मिक्सचर से टिक्की बड़े भी बना सकते हैं। तो बनाकर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। अपनी फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह की और वीडियो के साथ मिलते हैं बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। टेक केयर। जय माता दी।